आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, तो आज का हमारा क्वेश्चन है, we can hear echoes more clearly in an empty hall with no furniture than in a small empty hall with no furniture, explain why. तो इसका देखो रीज़न समझने के लिए हमें पहले समझना पड़ेगा एकोज होते क्या हैं और हमें सुनाई क्यों देते हैं। हमारे ईयर्स जो हैं, हमारे ईयर्स के अंदर जो परसिस्टेंस ऑफ हियरिंग है वो होती है one by tenth of a second के लिए। इसका मतलब हमारे ईयर्स पे जब कोई साउंड पड़ता है तो ये इतनी देर के लिए हमारे ईयर्स में हम उस साउंड को सुन सकते हैं, और अगर मुझे इसके बाद कोई और साउंड सुनना है तो वो एटलीस्ट इतने टाइम के बाद आना चाहिए। ठीक है, अगर मैं दो साउंड्स, कोई एक साउंड वन हम सुन पा रहे हैं और एक और कोई साउंड टू सुन पा रहे हैं, इन दोनों के बीच में time difference at least one by ten second का होगा तो मैं इन दोनों को क्लियरली डिस्टिंग्विश करके सुन सकता हूँ। ठीक है, अब एकोज क्या होते हैं वो समझते हैं। एकोज जो हैं ये बेसिकली कुछ नहीं, हमें एक ही साउंड रिफ्लेक्ट करके दोबारा हम तक पहुँच जाता है और हमें वही एक साउंड रिफ्लेक्शन के बाद बार-बार सुनाई देता है, इसी को हम बोलते हैं एको। ठीक है, अगर मैं चाहता हूँ कि ये एक सोर्स है, ठीक है, लेट्स से ये एक सोर्स है, इसमें से साउंड गया, ठीक है, और यहाँ कहीं कोई सरफेस है और यहाँ मान लो हम बैठे हुए हैं, ठीक है, हम यहीं बैठे हैं। हमने क्या किया, हमने इसका आवाज़ सुना, एक आवाज़ यहाँ गया और ये रिफ्लेक्ट होके हम तक पहुँचा और एक आवाज़ डायरेक्ट पहुँचा होगा। तो हम बोल सकते हो हमारे पास पहले एक साउंड वन पहुँचा और फिर थोड़ा लंबा ट्रेवल करके साउंड टू पहुँचा। तो ये जो दो चीज़ें हैं, इन दोनों के बीच में at least one by tenth of a second का गैप होना चाहिए, तभी मैं इनको क्लियरली सुन सकता हूँ। और अगर हम कैलकुलेट करके देखेंगे तो one by tenth of a second के लिए हमें अपनी ही आवाज़ को दोबारा सुनने के लिए, मान लो हम ही हैं, हम किसी दीवार से कुछ दूरी पे खड़े हैं, तो हमें एक बार में अपनी आवाज़ इंस्टेंटली सुनाई दे जाएगी और एक आवाज़ जो पूरा यहाँ तक ट्रेवल करके वापस आएगी, एक आवाज़ वो सुनाई देगी। तो ये डिस्टेंस एटलीस्ट 17 मीटर्स का होना चाहिए अगर हम लोग इस बात का ध्यान रखना चाहते हैं, ताकि जो अगला साउंड हमारे पास आ रहा है वह at least one by tenth of a second के बाद आए। तो हमें अपने और उस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के बीच 17 मीटर्स का गैप चाहिए होता है, तभी हम अपने एको को बिल्कुल क्लियरली सुन सकते हैं। अगर हमने ये गैप कम कर दिया मान लो, तो क्या इशू होगा, तो ये साउंड बहुत जल्दी हमारे पास आ जाएगा और एको हम लोग क्लियरली सुन नहीं पाएँगे, दो डिफरेंट साउंड्स को क्लियरली डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएँगे। तो आई होप अभी क्वेश्चन का आंसर मिलना स्टार्ट हो गया होगा कि एकोस को सुनने के लिए empty hall with no furniture हमें कब मज़ेदार मिलेगा? एक स्मॉल एम्प्टी हॉल या फिर एक एम्प्टी हॉल? बताओ। जब एम्प्टी हॉल होगा, ये बड़ा वाला हॉल है और स्मॉल एम्प्टी हॉल छोटा हॉल है, तो बड़ा हॉल का मतलब है वहाँ पे चांसेस हैं कि 17 मीटर से ज़्यादा का गैप आपको मिल जाएगा रिफ्लेक्टिंग सरफेस तक जाने में, है ना, क्योंकि हॉल बड़ा है। लेकिन अगर हॉल छोटा है तो आपका जो डिस्टेंस होगा वो लेस देन 17 मीटर भी हो सकता है और इसी रीज़न से एकोज जो है वो क्लियर नहीं हो पाएंगे। ठीक है, तो I hope अभी क्वेश्चन में आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि persistence of persistence of hearing क्या होता है और उसका एको से क्या रिलेशन है और एको में रिक्वायरमेंट क्या है और जहां वो रिक्वायरमेंट मीट होती है वहां हमें क्लियर एको सुनाई देता है। इसके साथ ये क्वेश्चन हो गया है कंप्लीट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।